के के शर्मा जी, क्या यही आपका सबका साथ सबका विकास है? अब आपको विश्वास हो रहा है कि हर वर्ग का साथ आपको मिलेगा, खासकर मुसलमान भाइयों का साथ भी आपको मिलेगा, 24 से जोड़ूं इसे तो।
नहीं प्राची जी, देखिए, स्वाभाविक रूप से मिल ही रहा है। आज जिस ढंग से भारत प्रगति कर रहा है वो सबके साथ के प्रयास और सबके प्रयास के बल से ही प्रगति हो रही है। और मैं ये कहना चाहूंगा कि एक मजबूत नेतृत्व से मजबूत राष्ट्र का निर्माण होता है। आज इस भारत के अंदर एक माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ने जो एक मजबूत नेतृत्व जो मिला हुआ है, आज भारत उसी के कारण से पूरे विश्व पटल पर अपनी छाप छोड़ रहा है, एक मजबूत राष्ट्र के रूप में छाप छोड़ रहा है। और उनकी लोकप्रियता, उनकी मान्यता, आज पूरी देश जो है, कोई भी घटनाक्रम या कोई भी विषय हो, आप देखिए सबसे पहले उसकी नजर कहाँ घटती है? भारत की हो जाती है। और भारत के प्रधानमंत्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ऊपर जाती है कि उनका जो है उस पर राय क्या है। इसके बाद विश्व जो है आगे अपने जो है निर्णय की ओर आगे बढ़ रहा है। तो यही तो प्रधानता है। 140 करोड़ भारतीयों की जो ताकत को लेकर माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो नेतृत्व दिया है देश को, वो भी देर देखा है देश ने।
हम्म।
अभी रिजवी साहब बता रहे हैं और अन्य जो मेरे वरिष्ठ भी बैठे हैं कि यह इसी देश के अंदर किस तरह के नैरेटिव थे। आज आपने राम मंदिर का जिक्र किया और अभी अभी अबू धाबी में जो मंदिर बन रहा है और जिसके प्राण प्रतिष्ठा के लिए भी माननीय प्रधानमंत्री वहां जा रहे हैं, और जिस राम मंदिर की बात की, मैं नब्बे की दशक का वो विमर्श बताता हूँ जो राजनीतिक विमर्श था, इसी मंदिर को लेकर विमर्श होता था। जानते हैं ये कांग्रेस और ये जो विभिन्न दल, आज जरूरत नहीं है उसकी, लेकिन क्योंकि चर्चा आई है तो मैं बोल रहा हूँ इस विषय को।
हम्म।
उस समय ये लोग यहाँ क्या नैरेटिव सेट करते थे? ये नैरेटिव सेट करते थे कि यदि राम मंदिर का निर्माण हो गया तो अरब देश के से रिश्ते भारत के बिगड़ जाएंगे, लोग तेल नहीं देंगे, व्यापार नहीं देंगे, भारत भू की स्थिति खराब हो जाएगी। ये देश के अंदर एक वातावरण बनाया बनाया जाता था, झूठा वातावरण। और आज आप देख रहे हैं कि आज प्राण प्रतिष्ठा का समय नजदीक है, कुछ ही दिन बाकी हैं, और अरब देश के हमारे एक अच्छे मित्र राष्ट्र जो है उसके नेता जो है यहाँ पर भारत में आए हुए हैं, और किस तरह से उनका मान सम्मान हो रहा है और कितना शांति और समय जो है सौहार्द का वातावरण भारत के अंदर है, ये इस नेतृत्व के बल पर होता है प्राची जी।
हम्म। हम्म।
और जहां तक है, आज जिस ढंग से भारत एक विकसित राष्ट्र की ओर बढ़ रहा है और जो संकल्प माननीय प्रधानमंत्री जी ने लिया है कि देश को तीसरी अर्थव्यवस्था बनाना है, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित राष्ट्र के रूप में खड़ा करना है, तो निश्चित तौर से हमें सभी लोगों को साथ लेके चलना और सबके साथ जो है देश जो है विकास करेगा।
जी।
जब एक सौ चालीस करोड़ भारतीय एक कदम आगे बढ़ाएगा तो ये जान के चलिए कि हम विश्व पटल पर जो है उभर के खड़े हो जाएंगे। और आज वही प्रयास हमारा, वही माननीय प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व, वही माननीय प्रधानमंत्री जी उस लक्ष्य को लेकर आज आप देखिए अभी एक मेरे मित्र ने जिक्र किया कि आज अरब देश के जितने खाड़ी देशों के बड़े-बड़े पुरस्कार हैं, आज माननीय प्रधानमंत्री जी को, जो नरेंद्र मोदी जी को मिले, केवल अरब देश के नहीं, विश्व के भी।
अंबर सर, ठीक जी। हम्म। बिल्कुल के के शर्मा जी, ये तो मिल ही रहा है, लेकिन अपने ही देश में जिस तरीके का नैरेटिव आज भी गढ़ने की कोशिश की जाती है या आज भी अपने ही देश में जिस तरीके से मुसलमान भाइयों को बरगलाने की कोशिश की जाती है, वो बैरियर कैसे टूटेगा? मैं अंबर जैदी जी आपसे ये समझना चाह रही हूँ। मैं राम मंदिर का ही अगर मसला ले लूं तो इसे सीधा सीधा मस्जिदों से जोड़कर देखा जा रहा है, या मैं बाकी जो हिंदू धर्म से जुड़ी हुई शहर हैं, चाहे काशी या मथुरा की बात ले लो, तो एक डर ये बताया जाता है कि देखिए सारी मस्जिदें आपसे छीन ली जाएंगी।
बिल्कुल।
क्या ये बैरियर टूट रहा है? क्या मंदिरों और मस्जिदों से आगे निकलकर मुसलमान विकास को देख पा रहा है?
आ, बिल्कुल, वो आ, अभी जो एक नैरेटिव था पुराना वो बदला, उसमें बदलाव हम देख रहे हैं, वो एकदम बहुत ही विजिबल चेंज है। लेकिन आ, ये मैं कहूँगी कि दुर्भाग्य रहा है एक मुसलमान समाज का कि उनको वो लीडरशिप नहीं मिल पाई जो उनको, जो एक लीडरशिप का काम होता है, एक मजबूत नेतृत्व होता है, वो समाज को आगे ले जाने का काम करता है। लेकिन जो मुस्लिम समाज को सो कॉल्ड एक लीडरशिप मिली हुई थी, उसने कहीं ना कहीं उनका सिर्फ इस्तेमाल वोट बैंक के रूप में किया है और उनको एक सिस्टमेटिक वे में अनपढ़ बनाकर अपने वोट बैंक के लिए सिर्फ उनका इस्तेमाल किया है। लेकिन आज जो मोदी जी के नेतृत्व में हम देख रहे हैं, भारत में जो सबके विकास की बात होती है, सबके साथ की और सबके विश्वास की, तो वो हमें दिखाई दिया है। वो जो वादा किया था, जो मोदी की गारंटी हम बात कर रहे हैं आजकल, वो करके दिखाया है और वो विश्वास कहीं ना कहीं मुस्लिम समाज की तरफ से भी नज़र आ रहा है। क्योंकि अब तक उनको ऐसा लगता था कि सिर्फ मुसलमान समाज के दिमाग में, उनके दिलों में डर बैठा कर कि आप यहाँ पर सुरक्षित नहीं हैं, आपके अधिकारों को छीन लिया जाएगा, आपके मस्जिदों को छीन लिया जाएगा। लेकिन आज मुसलमान समाज को ये समझ में आता है कि मस्जिदें तो है ही, हमें सबको समान अधिकार है, धार्मिक अधिकार हमें सबको मिले हुए, हम जिस तरह से जो चाहे अपना धर्म मान सकते हैं, चाहे किसी एक को भी कोई किसी भी तरह का धर्म मानना। लेकिन जो हमारी सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं, हमारी शिक्षा, हमारा स्वास्थ्य, चिकित्सा और जो भी सारी चीज़ें हैं वो हम सबको मिलनी चाहिए और वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार की नीतियों के रूप में लोगों को मिले हैं। और उसमें ऐसा नहीं है कि किसी को धर्म के आधार पर मिले हैं। मुसलमान समाज में क्योंकि गरीबी रेखा से नीचे होने की वजह से उनको भी सरकार की नीतियों का फायदा मिला है। और वो हमने देखा है कि वोट बैंक या फिर वोट शेयर के रूप में जो हमने देखा है कि कहीं ना कहीं जो राज्य चुनाव हुए, उत्तर प्रदेश के चुनावों की बात करें या अभी जो रिसेंटली चुनाव हुए हैं प्रदेशों के, उसमें भी हमें कहीं ना कहीं नजर आया है कि मुसलमान समाज का भरोसा मोदी सरकार पे बढ़ रहा है, थोड़ा थोड़ा ही, लेकिन ये एक बहुत बड़ा एक बैरियर था जिसको सरकार तोड़ती हुई नजर आ रही है।